तो जब हम एमाउंट आफ एफेक्ट की बात करते हैं तब हमें रिग्रेशन इनालीसिस करना हुआ है ठीक है और पी इसके अलावा कुछ मौडलिंग है जो हम कर सकते हैं इन्फियूंसोड में मौस्लि हम लोग रिग्रेशन का उप्योग करते हैं और भी और इंफेंशल परपस हाईपतिस टेस्टिंग के लिए ना करके वो प्रडेक्टिव मॉडलिंग में यूज ज्यादा करते हैं ठीक है कुँछ अल्गोरित्म जो है ज्यादा इंटर्पेटेबन नहीं है और जब इंफेंशल की बात आती है तो वह इंटर्पेटेबिलिटी बहु ठीक है तो आज हम शुरू करने जा रहा है प्रडेक्टिव आनलेसिस तो लेट मी शेर माइस्क्रीन विट यू फ़र्स्ट जिस्ट मोमेंट यह फोल्डर फाइल कुले प्ड़ा है है पुटी है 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 पुटी जी मैं ठीक हूं सर बस चल रहा है बहुत कुछ कोई बाद नहीं है अभी शुरू ही किया है आज हम लोग प्रिती जी प्रेडिक्टिव एनालिसिस समय ने जा रहा है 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 तो कमें सिग्निफिकन डिफरेंस देखने सिग्निफिकन अफेक्ट देखते हैं जैज देखते हैं टीन चीज़ें उसका effect income पर कितना पढ़ ला है उनकी salary तो effect पढ़ ला है नहीं पढ़ ला है पर कितना effect किसका पढ़ ला है यह नहीं बता पा रहा है male का कितना पढ़ ला है और female का कितना पढ़ ला है वो amount जो है effect का वो वो नहीं बताता है नहीं पढ़ ला है या नहीं पढ़ ला है वो coefficients होते हैं जिनके थू हमें effect का amount पता चलता है ठीक है उसके लिए हम लोग regression analysis की तरफ आते हैं ठीक है regression analysis दूसरे भी जो predictive modeling है वो inferential में भी यूज होती है और predictive analysis में भी यूज होती है तो हम यह predictive में समझेंगे उसी को हम फिर inferential में भी यूज कर सकते हैं ठीक है ठीक है तो वह आज हम सुरू करना है जा रहा है और सबसे पहला जो predictive modeling होती है बहुती linear regression model ठीक है तो आज हम इसको शुरू कर रहे हैं modeling uses machine learning algorithm modeling किसका उप्योग करती है अब यह वन मॉड्लिंग के बात कर रहा है machine learning algorithm का उप्योग करते हैं in which the machine learns from the data किससे सीखती है machine डेटा से सीखती है just like human learn from their experiences same तरीका machine learning models can be classified into three categories based on the task performed in nature of the output दोनों चीज़े किस तरह का टास्क को फर्फर्फर्म करना है किस आउट्पूट वो देंगे दोनों चीज़ों के साफ से हमने उसको classify कि है पहला regression है फिर classification है फिर क्लस्ट्रिंग है regression the output variable to be predicted as a continuous variable में जो आउट्पूट वेरियेबल होता है जो हमारा टार्गेट वेरियेबल होता है वह हमेशा continuous होना चाहिए निम्रीक होना चाहिए इसक्रीट ओर्डिनल केटेगरिकल नहीं होना चाहिए दस्टेट मेंक सेंस जिए जैसे मैंने एक एक एक्जाम्पिल दिया था क्रॉप प्रडुक्शन बेस्ट डॉन रहे हैं ना कहीं बार बताया इसको तो क्रॉप प्रडुक्शन जो है वो भी एक प्रडुक्शन हमारा टार्गेट वेरीयबल है वो डिपेंड़ करता है रेंथ चाहिए और इसको प्रडिक्टर भी बोथा थें तो जरू रिग्रेसिन का मतलब यह नहीं है कि सभी वेरियबल continuous होना चाहिए हाँ target variable dependent variable वो continuous होना चाहिए बाकी के variable category कल भी हो सकते हैं किसी भी form के हो सकते हैं what it independent variable may be of any type is it clear? dependent variable can only be continuous can only be continuous independent can be anything दूसरा है classification ठीक है machine learning का जो दूसरा algorithm है model तो the output variable to be predicted is a categorical variable या तो categorical हो या ordinal हो या discrete what my point regression में output या जो target variable है वो continuous होना चाहिए classification में target has to be categorical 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 भी हो सकता है categorical भी हो सकता है discrete भी हो सकता है ordinal भी हो सकता है what my point मतलब उसमें basically probability निकालते होंगे what is the probability of it being this or that okay probability निकालते हो निकालते ही निकालते ही नो इन फोस्त्रापोलेशन थो गोगा नो अगरफ एक्स्ट्रोपोलेशन था पूच्छोग तो यह वो भी प्रोबबबिटी सही पता चलता है उसमें मीन ले लेते हैं बताओंगा आगे जब अगया क्लासिफिकेशन दपर्सन इस कोविड-19 पॉजिटिव और नॉट यहां दो के टिगरी दी है जांबल में पॉजिटिव है या नहीं है बाइनरी है तो यह क्लासिफिकेशन में चला जाए क्लस्ट्रिंग के वह मौडेलिंग होती है वह अल्गोरितम होती जिसमें टार्गेट वेरियेवल हमारे पस्ट होते ही नहीं है अप फश्टूमर सैंग्मेंटेशन करना है और आपके पस कर्फार की प्रोफाइल है उनकी एज है उनकी सेलरी है उनकी एजूकेशन है बहुत कुछ है ठीक है आपको उनकी प्रूफाइन तयार करें तो हमारे पस कोई भी पहले से केटेगरीज नहीं है तो हम कस्टूमर सेग्मेंटेशन क्लस्टिंग के दुवारा करेंगे और हम उनके गुरूप बना लेंगे ये गुरूप पर यह गुरूप है एक यह गुरूप है और उस गुरूप को कुछ नाम दे रहेंगे तो हम इसमें क्लस्टिंग में क्या करते हैं टार्गेट वेरियेबल डेवलप करते हैं वाटिट आया अफसांजी आपको समझ में आया जी सर यह हम टार्गेट वेरियेबल क्रियेट कर रहे हैं हमारे पास हैं नहीं पहले से हैं तो वह कलस्टरिंग में होता है जैसे कि आपके जो इस्टूडेंट्स हैं जिनको आप एंजियों के थिरू ट्रेंटिंग देते हो जी आपके पास उन्हें स्टूडेंट्स की प्रोफाइज हैं कुछ इंगिनेरिंग कर रहे हैं कुछ बीकॉम कर रहे हैं उनकी एज ये कौन से यर में है क्या है बहुत सी चीज़े हैं माल लीजिए आप उनके सेग्मेंटेशन करना चाहते हैं जी अलग-अलग गुरूप में ये स्टूडेंट इस ग प्रिफाइट में यही इसमें इसमें यह बनाता है इसका मतलग जैसे इसको हम अगर किसी अगर किसी क्लॉस्टर किसी मैप पर प्लाट करेंगे तो तो हम इस दिख जाएगा कि यह तीन परामेटर एक जगे आ रहे हैं यह तीन गया क्या हुआ मैं आपको एक इसका एक्जाम्पिल बताता हूं लाइफ एक्जाम्पिल जो मैंने एप्लाई किया था बॉंबे होस्पिटल में ठीक है वहां पर काडियोलोजी डिपार्टमेंट में इन लोगों के तीन गुरूप होते थे ठीक है काडियक पेसेंट के गुरूप वन में मेडिकेशन के ठीक हो जाते हैं गुरूप बी जो था वह उसमें स्टेम या इस तरह के एंजियो मंदब जो होता है लगाके या एंजियोग्राफिक के दुवारा ठीक कर दिया जाता हूं तीसरा होता था बाइपास वाटिट ती मेडिकल का इनका TMT मसीन और भी बहुत से ECG और बहुत से उनकी मसीने जाओ जो जो भी रेतिंग को काडियोग्राफी वगेर का सब डेटा आता था उस पैसेंट का तो यह से काफी पैसेंट का डेटा उनके पास जमा था तो उन्होंने मुझे तीन गुरूप दी ठीक है यह तीन गुरूप हैं हमारे और यह क्राइटेरी हैं यह यह रेंज होती है इसमें यह रेंज होती है तो मुल्टीपल वेरियेबल हैं करीब पचास साथ वेरियेबल थे बीपी था बहुत सी जीजती सुगर्थी ब्लड़ पे पेसरत बताई दिया बीपी और भी वहुत से युरिन से रेलिटेट जो होते हैं क्रेटनी इन वगेरा यह सब मतलब देर सो मैनी थिंग्स अब उसके हिसाब से तो ठीक है यह टार्गेट वेरियेबल इन्होंने मुझे दे दिया है क्लासिफिकीशन में कि यह गुरूप ए है यह गुरूप भी है यह गुरूप इसी ता पर मैंने क्या किया उस टार्गेट वेरियेबल को हटा दिया डेटा में से और मैंने क्लस्टिंग करी और जब क्लस्टिंग करी तो मेरे पास चार गुरूप आए तीन की जगें कितने आए चार जब मैंने वह चीज़ उनको बताई टॉक्टर्स के उनकी पैनल किसाब आप तो तीन गुरूप बोल रहा है पर मेरी क्लस्टिंग इसके चार गुरूप बना रही है आप इसको थोड़ा बारी के से स्टड़ी का है और वह वर्ले में कहीं भी नहीं हो था उसके पहले तीन गुरूप ही माने जाते थे उसके बाद जब उन्होंनों उसको बहुत माइनुटली स्टड़ी किया तो हेल लाइन डिफ्रेंस देखा गुरूप वन को दो गुरूप में डिवाइड हो गया था तो उसको वने और वन भी नाम दिया गया आज कल जो भी इनकी मेडिकल साइंस की किताबे होती है उसमें वने और वन भी आ गया है तो क्लस्टिंग कहीं वार इतना इंपोर्टेंट रोल प्ले कर जाती है समझ रहे हैं आप पॉइंट को क्लस्टिंग वेरी इंपोर्टेंट अल्गोरिंट तो फिर उस हिसाब से काम हुआ उसके अंदर आगे जाके रिक्रिसर्च पेपर भी उनका पब्लिस हुआ है और यह सब चीज़े रहती है कि अपन कहां से क्या निकाल सकते हैं डेटा में से है ठीक है ठीक होना चाहिए दिमाग पर यह मैं इसको ऐसे भी करके देख लिए ठीक है और यह कब होगा जब कि कब मिलेगी जब आप पर पैशन होगा डेटा के पर तब ही आप कुछ नया निकाल के दे सकते हो ठीक ना जो वह इमेजी नहीं कर रहे थे तो इस तरह से क्लियर हो गया आई है यह एक्जामपल में मैंने आपको बता दिया रियल एक्जामपल रियल वर्ल एक्जामपल बता दिया अब हम मसिन लेर्निंग मॉडल्स को और भी तरीके से क्लासिफाइब कर सकते हैं यहां दो ही दिये हैं एक्जाली तीन होते हैं शूपर्वाइब अन्सूपर्वाइब और सेमी सूपर्वाइब लर्निंग मैथड तो सूपर्वाइब में हमारे पास टार्गेट वेरियेबल होता है जैसा की रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन की बात करें ठीक है तो यहां टार्गेट वेरियेबल है डिपेंडेंट वेरियेबल है अन्सूपर्वाइब वे ओते हैं जहां टार्गेट वेरियेबल नहीं होता है जैसे क्लस्टिंग विचे में परिट ए और तीसरा लगर्वो लोग सेमिस्पर्वाइब बोलता हैसा स्वं सेब्स्टिंग स्पर्वेस्पर्वाय नियुक्ता रेण्फोर्स्पे लर्निंग में में स की मुझे माडल को बीच बीच में सिखाते हैं कि वह जो गलती करता है उसके गलती को हम ठीक करवाते हैं तो वह होता है एंफॉर्समेंट तो यह तीन तरह की लर्णिंग होती है हम इसको बात में जब आगे बढ़ेंगे तो और मैं इसको बिटेन में आपको बता हुआ अब हम बात करेंगे बहुत कुछ इंपॉर्टेंट चीज की पहले में आपको रिग्रेशन एनालिसिस के बारे में थोड़ा सा बताता हुआ ठीक है झालू और में आपको बढ़ा आपको बात बता है कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि मेरा इंडिपेंडेट वेरीबल एक्स तर आप कितने मज़े से लिखते हैं दर इतना नीट करके लिखते हैं प्रक्तिस हो गया ना यह मेरा इंडिपेंडेंट वेरीबल एक्स और वाई मेरा डिपेंडेंडेंट वेरीबल है मान लीजिए कि यहां मैं वही बात कर रहू हूं रेंट और क्रॉप प्रॉडक्शन तो जैसे रेंड बढ़ती है क्रॉप प्रॉडक्शन भी बढ़ रहा है यह मेरे पास हिस्टोरिकल डेटा पॉइंट्स है कि इस रेंड पे यह था इस रेंड पे यह था किसी रेंड पे दो भी प्रॉडक्शन हुई होगी नौप तो इस प्रकार से हमें यह डेटा है यह एक्शुल डेटा है अब मैं इस पर लीनियर का मतलब आप जानते हैं कि स्टेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है तो हम एसा मॉडल बनेंगे बनाएंगे जो स्टेट लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा हो और वह एक लाइन हमारी बेस्ट फिट लाइन होने चाहिए तो क्या बताया था आपने जिससे स्टैंडर्ड डेवियेशन मिनिमम हो हां उसका डेवियेशन जो एक्शुल पॉइंट से उसका मिनिमम होना चाहिए ठीक है न वह लाइन यदि आप कोई लाइन कि बेस्ट विट लाइन वह होगी जिससे इन सब पॉइंट का कुमिलेटिव पूरा डेवियेशन बहुत कम होगा है न वह हमारी बेस्ट फिट लाइन में लाइन तो बहुत सारी ट्रौ हो जाए पर बेस्ट फिट लाइन हमें चाहिए ठीक है इसमान लीजी यह मेरा प्राइब आता हूँ यह एक पॉइंट है मेरे पास एक्चुल पॉइंट है यह मेरा एक्स वान ठीक है इस इट क्लिए जी सर और लाइन जो है वो प्रेडिक्ट कर रही है तो यह मेरा यह सर यह पॉइंट यहाँ पे एक्स वान है मैं इसको जड़ा एक सेकंड में तो आसर चेंज को पहुंग यह यहां पर एक्स एक्सिस पर एक्स वन है इस पर जो वाइवन मेरा वो है जो हाइट के लाएगी वह वाइट के लाएगी ना वाइट कर रहा है कि वाइवन यह होगा पर एक्सवाइवन क्या है यह इतनी हाइट है ठीक है इसी पिरकार मानलो एक पॉइंट यहां यह एक्स थू था इधर वइट हुआ मेरा जी और नीचे प्रेंड कर रहा है कुछ उपर जा रहें कुछ नीचे जा रहें तो यह जो डेविएशन है यहां से यहां तक यह जो डेविएशन है यह एडर हुई की नहीं एक प्रिकार की आ जतना लाइन के होगा जतना यह दूर लाइन से होगा अच्छल पॉइंट मतलब लाइन पर यह डेविशन जतना का होगा उतनी का मिरा मुझे साइब आरहे कि जितना संग ओफ दिस एरर लोगा प्रेक्ट ना बेटर फिट होगा क्योंकि हो सकता है यह डिस्टंस जादा हो लेकिन अगर दोनों साइड पे डिस्टंस बैलेंस हो रहे हैं तो वह बेस्ट फिट है थीक है मैं आ रहा हूं उसी पाइन पर अब किसी मोडल की एक्क्यूरेसी को कता करने के लिए हमारा कुह नों कोई कॉस्ट फंक्शन होना चाहिए kaust फंक्शन kaust से आप समझते न 16 की जाती हमें सं ट्रॉफट कव ज्यादा होगा जब आप कॉस्ट को मिनिमाइच करें डह न ट्रॉफट कटीग करते एंक नहीं काम सब्सक्राइब करता है ठीक है ठीक है अब क्या होगा इसको स्वाइब क्या होगा जैसा कि हमने देखा एक्ष़ वाइब माइनस क्यप वाइब यहां होगा और वाइब माइनस केफ वाइब होगा तो हम इसको लिख सकते हैं इसका नोटेशन होता है अब यह दो कंडिशन में गीरो के इक्वल हो सकता है यह तो सारे के सारे लाइन पर पढ़ रहे हूं और दूसरा दोनो तरह इकवल हो हाँ दोनो ऊपर का समयशन और नीचे वाले पॉइंट का समयशन जो डिफेरेंस का समयशन वो इकवल हो तो अब उस कंडिशन में जब ऊपर वाले पॉइंट जदी दूर भी है मतलब हर केस में दो बेस्ट फिट्स हो सकते हैं नाई यह point बहुत दूर है पर इनका summation deviation का summation और इनका deviation का summation same आ रहा है यह plus ऊपर वाला है कोई की y-kf y कर रहे हैं तो ऊपर वाली value मुझे positive मिलेगी और नीचे वाली value मुझे negative मिलेगी और यदि यह मालो यह मेरा 26 है और यह भी 26 है तो टोटल समिशन क्या हो जाए लेकिन बहुत पास है और लाइन की तूसरी तरफ, buying, मैं लेकिन बहुत दूर है जर लेकिन बहुत दूर हैं जो पॉस्ट मंसें यह वायबल नहीं है यह वाइबल नहीं है यह वाइबल नहीं है अभी वाइबल मैंने बोला ही नहीं है अभी तक सब्सक्राइब करते कि हाँ यह बताया कि यह जो जीरो आपने बोला जीरो के करीब होना चाहिए ना पर मैंने इसमेशन बताएं कि दो सिच्वेशन में यह जीरो के जीरो के इकवल हो सकता है दो कंडिशन पहली कंडिशन के पूरे एक्च्वल पॉइंट भी लाइन पहे आ जाएँ तो डेवियेशन सभी का जीरो का ईवशन एट्वी इट्वी एट्व एथरी सभी जीरो होंगे तो समेशन जीरो हो जाएगा ऑल तो आठाहिए एक। प्लस टॉन्डी जिक्स लेका है तो अभी तो जीरो हो रहा है हो रहा है है और कोई भी पॉइंट लाइन पर नहीं है इसे न और हम यह भी नहीं पता चैला है लाइन से किते दूर है क्या है तो यह जो मेजरमेंट है यह वाइबल नहीं है अब समझ में आया है अब हम दूसरे मेजरमेंट पे आएंगे तो सर वाइबल नहीं है मतलब regression में हमारा क्या finding निकला देखी accuracy model की निकालने के लिए आपको एक cost function चाहिए आपने model बना लिया आपका model की क्या accuracy 86% 89% 50% 20% आप कैसे पता करोगे इसी function के थूप पता करोगे कोई function बनाओ गया उसका कोई formula बनाओ गया वह formula कैसे कैसे बन रहा है तो वाइबल नहीं है कितना मैंने क्योंसा formula यूज करेंगे हम वहां की बात कर रहे हैं अब थीक है इस इट किलियर भाई आप model वहांगे उसकी accuracy पता करेंगे कि जैसे वहां पी वैल्यू की बात करते थे इन फ्रेंस में आप इस टेस्टिंग में पी वैल्यू से करेंगे नहीं थोड़ी लगाई है उस model को करेंगे या रिजट करेंगे हां वो model हम आगे करें या ना करें कोई model खाली 22% accuracy दे रहा है तो उस model को में रख्या क्या कर लूँगा वो तो सही नहीं बोल रहा है तो 20% ही सज बोल रहा है बागी तो सब जूट है उसमें वागी तो प्रडिक्शन गलब दे रहा है न वो तो उसके लिए हमारा पास accuracy का क्या measurement होना चुछी है तो अब भी अपन उस पे आ रहे हैं ठीक है इसट क्लियर हम concept समझ रहे हैं इसके कि मैं वाई आई माइनस के वाई आई के मॉडिलस वेल्यू ले लूँ जैसे हमने इस्टेंडर्ड डेविशन के पहले मीन एप्सुलूट डेविशन पड़ा था माइनस साइन को भी पॉजिटिव में कनवर्ट कर ले आ रहा है रियाज मतलब स्क्वेर कर लें इसको नहीं कर रहा है मैं पुराने सारे वीडियो देखूंगा तभी में को सब कर पाऊंगा डॉट को में मैं तो समझो थोड़ी सी लेकिन ये तो टॉपिक बिलकुल उनसे अ यह सब नया है यदि में मौडिलोस वैल्यू लेता हूं यदि मेरा यज है वह वह थो माइनस-फाइव हे तो मौडिल्यू सांवफ यह क्या होगा पाइव होगा एक और मेरा फाइव है तो मौडिवॉल्यूस आप मे कर लेता हूं तो नीचे वाले जो ne caucus है यह भी positive हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे सब और उपर वाले positive हैं तो यदि में इसका summation लोगा तो इसका cost minimum होना चाहिए फिर मतलब यह summation minimum होना चाहिए तो हम बात में बात करेंगे अभी तो इस चीज को समझें concept क्या बताना चाहरा है इस summation जो इसका modulus का summation यदि इस तरह का data हुआ उपर नीचे फेला वह तो क्या 0 देगा कभी यह नहीं नहीं देगा ना वहीं में रखेने का मतलब है तो इस तरह से यह 0 के करीब वालत हम select करेंगे वो तो अपनी जगह है पर यह कभी भी इस situation में 0 नहीं देगा हाँ point यदि पूरे line पर वह तो 0 देगा है हाँ इस इट के लिए कि जाता है तो मौडल डेटा की तरफ बायास हो गया है जब डेटा पर बायस हो गया तुन ना डेटा डालेंगे तो वो कुछ भी रिजर्ट देगा को कि जो इस्टोरिक डेटा उस पर बायस हो गया उससे उसने तो अब वह दूसरा जो भी डेटा डालेंगे उस पर वो दे गई नहीं रिजल्ट ढंग से ठीक है न वाट अब गॉट जैसे दुरुनाचार वाला एक किस्सा है कि अर्जुन उनका बहुत अर्जुन इस डेटा हिस्टोरिक डेटा है और एकलव जो था वो उसने दुनाचार की मुर्ती रखके वह बाण चलाना सीखा था और वो तो अर्जुन से भी बहुत आगे था दन्वर विद्ध्या में था ना कुट्टे के मुह में पूरे तीर डाले ते जिसमें कुट्टे को जखव में नहीं और पूरा मुह जो है भोकना बंद हो गया कुट्टे का और एक जख में भी नहीं ट्रोण चानल ने क्या किया भोगि व भायास ते हर जूंसकी तरफ तो ऑन्होंने क्यां किया उसका ऑंगटा है गुरुदक्षिंट नामा है जब तूने मेरी मुरति रख के सिखा है बनाके तो गुरुदक्षिंट तो यहां पर एक तो यह मेजरमेंट हुआ है ना अब क्या होता है कि हम खाली इसको यह तो समेशन आगा समेशन तो कुछ भी आएगा पर हम क्या करते हैं हमेशा इनके इसको बोलते हैं M.A.E. M.A.E. का फुल फॉर्म होता है मीन एब्सुलूट इरा मीन एब्सुलूट इरा तो हम क्या करेंगे कि समेशन आफ मैं ए लिख दू ना इका मतलब वह यह वाई आई माइनस के वाई आई ठीक है और एब्सुलूट करेंगे और उसका मीन ले लेंगे तो मीन आफ एब्सुलूट इरा है ना एब्सुलूट इरर का मीन मतलब उसको एंसे डिवाइड कर रहे हो समेशन को तो वह मीन हुआ एक तो यह मैजर मेंट हुआ है कि दूसरा मेजर में टेक और है जो स्टेंडर में हम करते थे इसको बोलते है आरे मेसी यह सब आएगा जब यह पन रिजल्ट निकालेंगे ना तो यह सब वैल्यू देगा वो जब अपन मॉडलिंग करेंगे तो उस वैल्यू से तो हमें डिट्रमाइन करना है इंटर्प्र रहा हूं इसमें हम क्या कर सकते हैं कि वाई आई माइनस के वाई आई का स्कॉयर ले जैसे स्टेंडर करते थे तो रूट मीन स्कॉयर किये और फिर उसका मीन निकाला और फिर उसका रूट निकाला ऐसे उल्टा चलता है यह बहुत ही अच्छा आपने रिखाया है इधर इसको बोलते हैं आरे मेंसी का फार्मूला है एक यह भी तरीका हो सकता है यह सर यह सार तरीके देखने कि मॉडल कितना बैटर सिपर हां बैटर से फिटिंग ऑफ दो मॉडल वी किन चेक तुरू इस यहां तक समझ में आ गया अब यह जो दोनों मैजर हैं मॉडल कैसे बनेगा वह नहीं बताएंगे ना अब उस पर आएंगे पहले मॉडल पर अधर से चलेगे आज तो थियोरी चलेगी कल से मॉडलिंग चालू होगी पहले थियोरी के कंसेप्ट जब तक कलियर नहीं आ तो कोई मतलब भी नहीं बिलक आपको समझ भी नहीं आएगा क्या मतलब निकाल आइस नहीं क्यों कि यह दोनों मेजर जो है यह एपसुलूट मेजर एपसुलूट मैंने बताए थे आपको पेले डिसपर संद इस्टेंडड डेवीएशन जो है एपसुलूट मेजर है पर कॉफी सेंड्ड जो होते हैं वह और रिलेटिव मेजर होते हैं बताय था आपको यह जींड़ी यह तो यहां पर भी हमारे पास कुछ रिलेटिव मेजर होगा कियों हो सकता है कुछ भी जो वाई की वैली वह गई यह सेलरी है और यह लिया आई लोगा मीन सिलरी से उसका डिशन या प्रीट्रेट से उसका डिशन देख लूगा यह वेलु तो यहां अपन कुछ भी नहीं किये सकते हैं यदि हमने दो तीन लोगों ने मॉडल बनाए हैं सेम चीज के समझे कुछ भी नहीं कह सकते मतलब हम खाली में आपको एक ही मॉडल का आरे में सी दूँ रूट मीन इसका रूट मीन इसका दो जार तीन सो तो आप कुछ डिटर्माइन कर सकते हैं कि मॉडल कितना अच्छा है कितना बुरा मतलब द दो बहुततीन अगर आप देंगे उस सेम मॉडल का दो लोगों ने महान लिए अलग बनाया प्रीति ने अलग बनाया बनाया और आपने और सब का आरे में सी निकला से सेंड़ें और से मॉडल बनाए अपन ने रोटी हर एक से थोड़ी बनेंगी कितना पर्फेक्ट आप बना पाते हो वही चीज़ें तो सबका आरे में सी डिफ्रेंट आया है ना तो जिसका आरे में सी कम होगा वो मौडल अच्छा माना जाएगा ना कम्पारेजन में तो पता कर सकते हो आप जैसे मैंने अवह बात करी थी में मेन एक क्लास का मेन और बी क्लास का मीन जास करके तो आप अच्छा कर रही है यह है हमारे पास एक से ज्यादा है मौडल के और सेम डेटा से बनाए हुआ से में अल्गोरित्म से single model का RMAC आपको दूँ को आप determine कर सकते नहीं कर सकते न सिंगल RMAC दे रहा हूं तो यह model कि अच्छा बता सकते हो नहीं बता सकते हो नहीं नहीं है सर प्रिती जी clear हुआ आपको जी सर जनके आवाज नहीं आ रही है उनसे पूझना जरूरी रहता है कर दिया और शिखाया कि इसको प्रेस करके भी तुम बोल सकती हो इसके समझ में भी आज वो सिस्टर के बच्चे आई हुए उनको जा कि इशारा करना पड़ता है कि चुप करो इतना के लिए हो गया ना सब जी सर जी सर अब देखिएगा इसमें भी हम रिलेटिव मेंजर की बात करते हैं एक रिलेटिव मेंजर लेके आएंगे इसमें देखिएगा जब हमने कॉफिसेंट्स बनाए थे तो उस इस्टेंडर्ड डेविएशन को मीन से डिवाइट किया ना याद आया आपको जी स्टेंडर्डर की बात करें नाश्टेंडर्ड डेविशन की क्योंफ की बात करें पर उसका फॉर्मॉलई यहां Cirma से निकला है आवार मीन से निकालते हैं पर डेवीशन यह स्टेंड़ डेवीपिसंग एक्स माइनस एक्स बार इसक्वायर समयूशन रूट यह था न इसक्मा था यह पूरा उसी को अपने मीन से किया था इसलिए मीन से डिवाइट करते हैं पर यहां कि हमेशा कर सकते हैं का प्रेडिक्टू का तो हमारे पास कुछ भी नहीं है यहां तो प्रेडिक्शन हर एक वेल्यू अलग है यहां पे तो फिक्स था ना एक्स बार यहां पर हमें एक एक फिक्स वैल्यू से नहीं है यहां तो तब हम रिलेटिव मेजर केसे बनाएंगे यहां पर एक लाइन से हैं तो यहां हम रिलेटिव मेजर कॉफी से तो नहीं बना सकता है यहां हम बनाएंगे दूफ से तरीके से देखेएगा तैंजेंट से उसके एंगल से नहीं एक होता आर आर होता था था कॉफिजेंट ऑप को रिलेशन पड़ा था आपने यहां पड़ा था अब आर जो है वो दो ही वेरियेबल के बीच में को रिलेशन बताता था बताता था यह और भी के बीच में माल दीजिए मेरे पास एक ट्री एक स्फर और एक Kerry गवनश्यी और मेरे पास यह टार्गेट वेरियेबल याई थीक है यह मेरे सब इंडीपेंडेंट्टर वेरियेबल यह मेरा डिपेंडेंडेंट्र वेरियेबल यहां तक के लिए रो कृए ओंड़ ऑर वाई वीरिवल हा थीक है Congma मैं इन सब का अभी एक समझने के लिए सम ले लेता हूं इंडिपेंडेंडेंट का तो मैं इस सम से और इनके बीच मैं यदि को रिलेशन की बात करूं मेरे पास यहां मेरे पास मेरे पास मेरे पास फक्रशन में इससे मतलब नहीं मेरा कॉलम मेरे पास तक समझ में आया नहीं सब्सक्राइब यह बहुत सारी वैलिए यह अलग अलग वह पैरामें अलग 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 कॉलम है एक्स वन मालो यह यह इंकम है यह कुछ और यह इस जेंडर है यह फलाना आए यह डिकाना इन सब वैरियेबल का अभी समझाने के इनका मैंने सम कर लिया और इस सम का मैंने मेरे टार्गेट वैरियेबल के साथ कोरिलेशन चेक किया ठीक है तो दो वैरियेबल होगा अब फिर मेरे पास और यह पता किया जाता है पर यह दी में बहुत सारे वैरियेबल की वैल्यू को एकुमिलेट करके एक जगा रखता हू और उसको target variable से correlation चेक करता हूँ तो उसको मैं capital R से represent करूँगा ना कि small R से पहला तो यह अंतर समझाँ अगर मैं बहुत सारे variables के सम से अगर मैं correlation निकाथ है तो capital R होगा यहां तक समझ में आ गया जी ठीक है न जी ओके तो यह भी एक प्रकार से correlation coefficient हुआ लेकिन collective के अगेंस collective है ना हुँ इस इट के लिए यह स्माल आर्म और केंपिटल आर्म में difference समझ में आ गया सबको रियाज समझ में आया यह स्रियाज नहीं समझ में आया पूंचे कोई दिक्कर नहीं समझ में आ रहा है यह अगा अब क्या होता है कि जो आर है स्मॉल आर इसका रेंज होता था माइनस वन से वन पर मैं यहां क्या करता हूं मैं नेगेटिव वैल्यू और पॉजिटिव में नहीं हो लगना चाहता हूं तो मैं क्या करूंगा आर स्कॉयर कर लूँगा तो वह मेरी वैल्यू से वन के बीच में आएगी जी नेगेटिव वाली सब पॉजिटिव हो जाएंगी माइनन वन का स्क्वैर मिंसेफ से कमे और चोटा होजाता दिसके हम जीरंगे यह सैट पॉइंट मॉइंटjang का स्क्वैर गर्ने तो सब्सक्राइए ञांने सटने भी नंबर हों युइ मुंके सब्सक्राइब हो होग होग्ए तो वह इसी के अंदर लाई करेगा जी रो बन के बीद केसा है एक पाज तो यह इसको एफेक्ट ही नहीं कर रहा है नहीं करेंगा नहीं करेंगा नहीं यदि वन के करी हुआ तो हाँ वह सिगनिफिकेंट इफेक्ट डाल रहे हैं वो सब वेरियेबल उस पे लेकिन तो हमने देखा कि अगर जितना वैल्यू होगा उसका और चोटा होगा उसके मानली जी पॉइंट सेवन होता है न तो स्कूर हो जाएगा पॉइंट पॉर नैन अब हम उस चीज को बूल जाए इसको अब हम देखें खाली आर स्कूर वेल्यू की बारत नहीं मानलो आपके किसी मॉडल का आर स्कूर आए जीरो पॉइंट सेवन एट हैं और मैंने एक मॉड पॉइंट फॉर ज्यादा बेटर होगा पॉइंट सेवन एट वाले से मतलब है साथ जितना नियर टू वन होगा वह उतना अच्छा मॉडल होगा तो यदी में लिखूं कि मैंने एक मॉडल बनाया और उसका आर स्कूर पॉइंट सिक्स है तो आप उसको क्या मानेंगे अच भिलकुल अच्छा मॉडल माना जाएंगा यहां हैं नहीं 86% एक क्यूरेसी मॉडल dal 56% यह एक्स पिरेंड कर रहा है Hom PAR मैं आ.'" जो वैरिएबल हैं इन्डेपेंडेंड रिएबल मेरिएबल वह 96% टारिएब रिएबल पो इन्फॉर्मेशन कन वें निक अरफेंकीनमा अगें िदिझें लेने में है गट मय पाइंट दिसिजन कौन ले रहा है प्टिक्टेट दिशन वेल्यू क्या है और यह तो मेरा पॉइंट समझ रहे हैं आप लोू तो जितना अच्छा और स्कॉएर होगा उतनी ज्यादा वह इंपॉर्मेशन ट्रांस्वर कर रहे हैं वाई की तरब मतलब उतना अच्छा मॉडल है वाट मैं पॉइंट सबसे अच्छा मेजर्मेंट होता है आरे मेसी से भी अच्छा होता है क्योंकि यह रिलेटिव मेजर है इसकी एक रेंज है जीरो से वन के बीच में सब्सक्राइब है अगर फॉर्मूला नहीं डालना है कमांड देने पर आजाएगा तो सब्सक्राइब कमांड देने पर बहुत आसान बहुत आसान कि इतना आसान है लीनियर रिग्रेशन मॉडलिंग मैं आपको थोड़ा सा आर पर बता देता हूं तो आपकी घवराहाट खतम हो जाएगी है ना बिल्कुल समझ जाते हैं कि थोड़ा सा में बता देता हूं ठीक है कि साथ मैं प्रैक्टिकल जो बता देता हूं कि आपको साज माजाएगा इसका क्या ओक्यों करें आप करें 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 कि देखिए कि बहुत सिंपल साथ आपको बताएं कि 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 देशन मौडल में बना रहा हूं एक लोन का डेटा है साथ पहरे बताया था लोन का डेटा अपन ने क्लीन अप किया था इसमें पर्सेंटेज अटा आए थे लोन के डेटा में याद आए आपको डेटा प्रिप्रिपरिशन में और प्रिप्रिपरिवर्श़ट करूद करूद संद्सर्ट आपको अपने की लिए अपने मैं दिखा रहे देटा याद आगई आप प्सांजी क्लियर व्यवत याद आया आपको फीको रेंच भी था इसमें पने इस पर याद आ गया आप सब तो प्रिप्रेशन क्यों करते हैं कि यह कंडिशन होती है कि यदि आपके जितने भी इंडिपेंडेंट वेरीबल होना चाहिए वह सब नियुम्रिक में कनवर्ट करना पड़ेंगे आपके तो उसके लिए डमी वेरीबल बनाते हैं और जो जैसे डेप लोन परपस की लिए सकते हैं तो इसके डमी वेरीबल बनते हैं बाइनरी 01 के फॉर्मेट में ठीक है जैसे मैंने बताएं जेंडर में मेल फिमेल है तो जैंडर मेल लिखेंगे तो जो मेल होगा वह वह और फिमेल होगा आटमेटिक जीरो होगया तो मुझे दो केटेगरी थी म मेरा जैंडर मेल से काम चल गया के नहीं चल गया आप बताएं जैंडर फिमेल भी बनाओ वह जैंडर मेल ही तो मुझे बता रहा है जहां वान है वह मेल है जहां जीरो है वह फिमेल है एक ही वेरीबल दो केटेगरी है तो एक वेरीबल से काम चला के नहीं चला मेरा एक ही ड तो अपन बाद में देखेंगे उस चीज को समझेंगे मैं खाली आपको बताता हूं मैं इसको पहले यहां से जो डेटा कर देता हूं यहां तक यह मैंने कर दिया पूरा अब देखिएगा यह डेटा आपको देख रहा है ने क्लीन देख रहा है निट क्लीन है सब निम्रीक है लास्ट में देखिएगा वह सब जो केटिगरी थी उनको मैंने बाइनरी कर दिया वह कैसे किया वह अपन बाद में जब इसकी मॉडलिंग करेंगे न तब मैं बताऊंगा अभी तो सब सब्सक्राइब होगे कि नहीं होगे ल है धीचे सब नियुम Wir• अब देखिय क्या करते हैं अब सबसे पेले वं देटा को दो पार्ट में डिभाई करते हैं कि हम क्या करते हैं अनुप मैं बनेग्सेटरी कर दो करने में रहुआ है और 30% में मॉटर को वित कर नहीं में यूज करूंगा वाट मैं पाइंट मुझे टेस्ट भी तो करना पड़ गया ना अन्नोन डेटा में डाल रहों तो कैसा रिस्पांस दे रहे हैं तो मैं यहां पर खाली रन करके बताता हूं मैं आपको यह बताना चाहरा हूं कि हां यह मॉडल बनता केस है कि मैं वह सब चीजे बाद में बताओं बागी किla में यह आते चला जारहा है यह मैं कर रहा हूं इसके अंदर को कि यह सब प्रोसेस नहीं बताना चाहरा हूं मैं आपको खाली linear model के से बनता है वो बताऊंगा लास्ट के लिए क्या रहता है यह तो सब मैंने डेटा प्रोसेसिंग करी यह बहुत प्रोसेसिंग अब देखिए यहां है जब डेटा पूरा मेरा प्यार हो गया सब तरीके से सही हो गया मैंने मिसिंग वैल्यूज भी भर दी अब सब कर दिया ठीक है अब मैं क्या गर रहा हूं टार्गेट वेरीबल रखा मेंने यह मॉडल फंक्शन क्या एलेम इतना सा फॉर्मॉला एलेम जैसे मीन लिखते थे यहां लेम लिखना यह एलेम फॉर लीनियर मॉडल इसको मैं इस्टोर कर रहा हूं फिट के नाम से आप कुछ भी दे सकते हैं ठीक है और टिल्डा डॉट डॉट का मतलब जितने भी वेरियेबल इंट्रेस्ट रेट के अलावा वह सब इंडिपेंडेंट वेरिबल हो गया मुझे पूरे वेरिबल नहीं लिखना वड़ेंगे इस इस तो पता करना है कि इंट्रेस्ट रेट क्या लगेगा इस प्रोफाइल वाले को चलते हैं मार्केट में आप देखा होगा हाउस लोन में सब में तो अब इसमें आइडी भी कॉलम था एक जो मेरे काम का नहीं है मॉडलिंग में यूज होगा है नहीं होगा आईडी कोई वह वैलिव थोड़ी है वो तो भई खाली नंबर है ठीक है तो उसको मुझे हटाना है तो मैं क्या करूंगा जिस भी कॉलम को मुझे नहीं रखना ह है टिल्डा कर दिया तो सभी कॉलम ले लिए बागी कि उसमें आइडी भी ले लिया था उसने तो आइडी मुझे नीचे तो माइनस आइडी कर लो तो आइडी को कंजिटन नहीं करेगा वाट में पॉइंट स्वाथी जी समझ वाया इतना इस वाटी ने और फिर डेटा जो है मेरा यह डेटा है ट्रेन वाला है यह मेरा डेटा का ना रही हुआ कितना आसान है कि अ कि अंगा वहिगा ओकी यह यह मेरा फार्मूला मैं अभी होगा आपको बाद में यह कॉफी सेंट से सब के यह भी मैंने भी नहीं किये हैं इसमें से अपड़ते हैं कोन सा रखना है को नहीं रखना है यहां पर कहीं पर आर इसकॉयड वेल्यू दे रहा है कि इतना दे रहा है यहां रहा है यह यह दे रहा ह। हुँआ एफ स्टाडिस्टिक क्या है सब मैं explain करूगा कैचीज यह क्या कि यदि मैं इस मॉडल को इंप्रूफ करता हूं मैं इंप्रूफ कर रहा हूं मैं बफिर करना पिर यह जेक कर रहा हूं और फाइनल मॉडल मेरा और इसका सर फर्क पर पड़ता जाएगा हाँ वही मैं बताना चाहरा हूं आपको पर आप तो सर सोच समझ के कर रहे हैं ना ऐसे ट्राइल और बेसिस पर नहीं नहीं सो समझ के ही होता है वह साइंटिफिक है मैं पूरा तरीका बताऊंगा आप भी कर पाऊंगे आप देखें यहां आर स्कुराइट कितना है जिरो पॉइंट डॉइंट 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 यह क्यों सेम बता रहा है जबकि सब कुछ हटा दिया हमने है ना फिट मैंने क्या फिट को चैंज किया है सब को चैंज किया है और यहां पर क्यों नहीं हुआ एक सगेंड में देखों यह बढ़ना था कि एलेंट पॉन थ्री लॉग परना है कि अग्धिए कि मैंने उसी नाम से का दिया संप सब एक जगेंगेसिट 7 6 9 2 एक जगेष्ट 7 6 9 2 एक जगेष्ट 7 6 9 2 सब इसके पर एक जगेंगेट 7 6 9 2 सबमीं चैंज नहीं यह रहा है चैंज आना चैंज सर आपके हर उसमें एस्ट्रिक्स लगावा है वो कमांड ले ही कहा रहा है वो हाइफन लगावा है क्या बोलते हैं उसे यह नहीं नहीं आपने जो ऊपर फॉर्मलास दिखे ना सर उसमें पहले यह नहीं यह तो मैंने वो नारी को नौट से कमेंट है कमेंट है यह इदर दोड़ी है लिकन बाकी दो रन में आ रहें हैं चलिए यह क्यों नहीं चेंज हुआ यह देखो आँ इसको कि वेरियेबल तो मैं एक चीच बताता हूं आपको इस मॉडल में होगा वही चीच इसमें मेरे वेरियेबल कितने थे और मैंने कितने कम कर दिये यह कितने से बचे लास्ट में बचे कम में बिल्कुल सर बहुत थोड़े से रहेगा जब कि आपके मैं पहला मॉडल बताता हूं होrie पहले मौडल में वयरियबल हमारे पास यह है कि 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 यह तने वह बेरी बलते और यह अपर जाते हैं उपर जाते हैं उपर जाना पड़ेगा सॉरी में देश कि सबसे यदा यहादा थे यह वेरीबल थे इतने वेरीबल थे और यहां 0.7713 था सब्सक्राइब बढ़ गया है तो आप देखिएगा मैंने इतने में से वेरीबल हटा दिये जो काम के नहीं थे यहां से मैंने डिसाइड करके जिन्क्या भी वेलीम.05 से ज्यादा अट क्यों में खाना है यहां क्या होता है कि एक को आपने हटाया तो इसनका मिला जूला एफेक्ट होता है सबका टार्गेट वेरियेबल पे तो मान लो किसी क्लास में कोई बुलिंग बच्चा है चार-पांच लोगों का गुरूप है और वह वह क्लास में बुलिंग कर रहे तो आप क्या करेंगे आप जो उसका लीडर होगा ना उसको पहले अठाएंगे न लास से बाहर पहले निकालेंगे और उसको पहले पनीस करदेंगे उसकाथ होता है कि आपने सबसे ज़्यादा बुलिंग वाले को पहले पनिस्कर दिया हटा दिया किलास से तो हो सकता है वे तीन असमें होता है जिसका वैल्यूपी 2 पसे जाज़ा है उसको पहले हटाओ है ना हो सकता है कि दूसरे अपने आप चेंज हो जाए वैल्यू है इसे करके हम लोग वैरियबल हटाते जाते हैं तो जो वैरियबल सिग्निफेकंड ने इंपक्ड डाल रहे होते हैं वही वैरियबल बचते हैं लास्ट में हमारे पास जिनका वेल्इव पुई जीरओ फाइव से कम होता है gonna is it clear तो यहां भी पूरा experiential user हो रहा है कि हो रहा है हो रहा है सर हो यहां भी इंफेन्शेल यूज होता है पूरा प्रडिक्टू में तो यह इस प्रकार से काम करता है आर स्कॉयर सब में आर स्कॉयर जाएकि 0.7712 है फिर नीचे आए अपन थोड़ा सा तो 0.7712 और नीचे आए तो 0.771 वही है और फिर आए तो 0.771 फिर 0.7707 फिर और आए तो 0.7704 पाइंट 7704 और पाइंट 7704 लास्ट में तो हमने वेरियबल एठाए तो आर स्कॉयर तो कम हुआ हमारा हमारा पहला आर इसको एर था 0.77 में शुरू वाला बताता हूं जो था वो ज्यादा था इन सबसे वह मैं आपको पहला वाला था याद रखिएगा इसको पहले वाले को पॉइंट 7713 था 7713 था लास्ट में और यहां पर देखेंगे एंड वाले में साथ सुचार तो साथ सुचार जो है वह आर स्कॉयर ज्यादा अच्छा था ना इससे बिल्कुल साथ सुचार उतना अच्छा नहीं है बट क्या होता है कि जो नॉन सिगनिफिगेंगेंट विरिवल हमने मैं तो हर वेरियिबल कुछ ना कुछ यूनिक इंपॉर्मेशन भी रखा था अपने साहर निःवर करता टार्गिट वेरियेबल को चाहिए वह वनं पर्सूंट रखा हो तू पर्सेंट रखा हो तो वह इन्फॉर्मेशन आजरी हमने उन वेरियबल को अठाया तो वह इंफॉरमेशन लेके चले गए वह इंफॉरमेशन मिली नहीं टारगेट वेरियबल को तो हारी स्कुर कम हो गया थोड़ा सा बहुत जादा नहीं हुआ है मार्जिनल डिफ्रेंस आया है यह बहुत कम आया न बहुत ज्यादा नहीं आया है बहुत ज्यादा इन्फॉर्मिशन हमने लूस नहीं करी करी क्या वाट इट कि लिए एक सेक्ड़ एक मिच्ट झाल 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 यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब किसी 15 दिन की चुट्टी पे चला जा है तो जो दूसरा है जिसको एक्स्पोजर नहीं देने देता था तो वो इस टाइम पर कोई प्रेजेंटेशन देगा तो वो अपना एक अच्छा सा अपना एक एफेक्ट डालेगा कि नहीं बताईए आप है बिल्कुल साथ उसके एपसेंस में ऐसा ही कुछ वेरिबल्स होते हैं जिसको दूसरे वेरिबल सप्रेस कर रहे होते हैं तो यदि हम उस वेरिबल को हठाते हैं तो वो वेरिबल ज्यादा इनफॉर्मेशन डिलीवर कर पाता है पहले कि अपक्छा वाट मैं पॉइंट के लिए तो इस प्रकार से कहीं बार और स्कॉर वेल्यू बढ़ भी जाती है कि इसमें अभी तो मैंने खाली आपको एक ट्रेलर ट्रेलर दिखाया है कि हां कैसे काम होता है बहुत आसान है पहला जरूर थोड़ा सा लंबा लगेगा आपको को कि डेटा प्रिप्रेशन पार्ड भी है देखिए दो चीज़े होती है इसमें डेटा प्रिप्रेशन औहुत ही यह सिरियस चीज है पहले तो हमने सिमबॉल को ऑटा दिये परसेंटेज़ हटा दिये pén my point is it clear बाद में टेस्ट करते है न डेटा उस डेटा से कुछ चीजें हमें partition के बात करना पड़ती हैं जैसे missing value missing value हम partition के पहले नीर फिल करेंगे हमें सब partition होने के बाद outlier भी हम adjust करेंगे partition होने के बाद जितना भी यह feature engineering के काम होंगे ठीक है फीचर सेलेक्शन का काम पहले हो जाएगा फीचर इंजिनेरिंग के काम कुछ काम ऐसे फीचर इंजिनेरिंग मिसिंग वैल्यू रखना है यहां आपको आउट लेयर के साथ क्या करना है यह सब जब आप डिसाइड करेंगे यह partition करने के बाद करेंगे ऐसा क्यों करते हैं उसका कारण है मान लेजिए आपने पूरे डेटा का मीन निकाला और वो आपने missing value की जगे भर दिया पूरे डेटा का आपने partition नहीं किया है समझेगा पॉइंट को बहुत के लिए अब क्या हुआ कि जो टेस्ट के लिए डेटा अप अलग करते भविस में उसकी इंफॉर्मेशन भी आपने दे दी पूरे डेटा का आया है तो वो डेटा पॉइंट को भी इन्वाल्व कर लिया गया है जो टेस्ट के लिए आप अलग करते बाद में partition में इसका भी reflection उस मीन के अंदर आया के नहीं आया है आया है ना पहली चीज़ तो वो मीन आपने भर दिया पहली फिर आपने partition किया अब partition करने के बाद आपने ट्रेंड ट्रेंड जो डेटा था सत्तर परसेंट उससे आपने मॉडल बना लिया उस सेवंटी परसेंट डेटा में वह वाला मीन भी है जो इंप्यूट करके रखाता आपने मिसिंग वैल्यू की जगए है के नहीं है तो मीन अपने साथ टेस्ट डेटा का भी कुछ सात में लिये है के नहीं के इनफॉर्मेशन तो में लिया है क्पूर कुछ रेके इन्फॉर मेंशन तो होगी तो तो पहले ही मॉडल को दे दी उसने पहले रही बता चाह्या है एसा है वेज़ वेसा है यसा होता है ना कि बाबा गएलमाव माओ और जो हमारे इδώ रहते हैं जो पाखंडी सादू अगेरा वो क्या करते हैं उनके दो आदमी बाहर बेठे रहते हैं आप गए आप से बात्चित करेंगे यह करेंगे थोड़ी से लेनकों से इंफॉरमेशन किसी तरह तक अंदर करेंगें और वहीं बाभा जी आपको बताई में यहीं चीज है उप पूरे सोब्सेंट में दाल रहेैं js ide报 मोडल में डाएं तो Zen डेटा किसलिए किए जाता है कि टेस्टिंग लिटा से यह आपको पते चल देंगे आपको मॉडल कितना अच्छा है त्रेंड डेटा का से आप इवेल्यूएट कर रहा है आर इसक्वार मिल रही है 7704 ठीक है यह तो भाई उसी डेटा से ट्रेंड हुआ था उसी पर प्रडिक्शन ले रहे हैं वाट मैं पॉइंट अंजान डेटा डाले मतलब बैसिकली अंटच्ट होना चाहिए टेस्ट टेस्ट डेटा जो उसने कभी देखा नहीं हो मॉडल ने तो इसलिए कुछ चीजें हम लोग पार्टिशन के बात करते हैं प्रिपरेशन वाटिंगे ना कुछ चीजें मैंने पहले जले करी हैं के पहले भूस PC चीजे करी हैं पार्टिशन के पहले तक मैंने यह जो है दमी वेरीबल्स वग пиш वगर रवनाहे हैं मंस्क वग़र अटाएं यह सब किया और परटिशन के बाद फिर मेंने– कां Rescue मिसिंग वह सब क्या भरना थी वह सब मैंने काम वह जो काम है एन्यों को हटाना है ना फिर उसके आउट लाइर या आउट लाइर वाला फार्मुला है है मैं सब मैंने पार्टिशन के बाद आप होता क्या है कि अब आप बोलेंगे कि सर टेस्ट डेटा में भी मिसिंग वेल्व था की तडियटा के मिन से पर टेस्ट डेटा की वी सिंग वेल्व सभी भरी जाएगी ना कि टेस्ट डेटा के मीन से समझ रहे हैं पॉइंट को किस से बहुत है कि क्या है कि वह पेरामीटर जो रहेगा ना जो हमने मिसिंग वैल्यू के लिए एक वह निकाली कि जो भी मिसिंग होगा उसमें हम यह वैल्यू भरेंगे टेस्ट डेटा आपके पास कोई और भेजा दूसरे जिले का कुछ और आया दूसरे डिस्टिक का कुछ और आया और इनमें भी मिसिंग वैल्यू तो सबका मीन अलग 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 आएगा के नहीं आएगा तो इसका भी जो लिमिट अपर लिमिट लोवर लिमिट निकाला जाएगा वह ट्रैनिंग डेटा के ही हम लोग उसके अंदर अद्धेस्ट करेंगे इसके लिए तो हमेशा ट्रैनिंग डेटा के ही पेरेमीटर को हमें डालना है टेस्ट डेटा में तो यह सब चीजें छोटी-छोटी चीजें अभी आपन जब करेंगे तो यह और पॉइंट में किलियर करूंगा आप ठीक है तब जाके जो आपका मॉडल है अपनी एक्कुर अच्छा दे रहे और टेस्ट डेटा पर मॉडल फेल गया है तो कितना सेवेंटी पर्सकंट तक कुछ वो लेते हैं या कितने किस लेवल तक फिर हम इसको रिजक्ट कर लेते हैं देखिए पहले जो मॉडलिंग थी 50% के उपर आज से साथ-8 साल पे ले कोई मॉडल 50-60% दे कताने के बाद रही निवरल नेटवर्क और यह जो हम म ॉसीन लर निंग एवल्ल एल्गोरित्म है जो लीुनियर गेरं कर रहे हैem तो क्रण। डेटा है कम डेटा यहना हजार पांच हजार भीस जार पचास हजार एक लाग दो लाग कम डेटा के लाग आपके पास लूज रोज नहीं यदि थीक हो गया तो वह बिग डेटा हो जाता है इस बहुत ज्यादा क्वांटिटी में यदि आपको और इसमें मैथमेटिकल फार्मूला लगता है इसको मैं बताऊंगा फार्मूला कैसे क्या रहता है तो मैथमेटिक्स में कंपूटेशनल पावर भुछ जदा लगेगी जब बड़ा डेटा होगा तो लगेगी नहीं आपकोई यदि 10 संक्यां जोडने में कम समय लगता पचास संक्यां जोडने में जादा टाइम लगेगा लगे सब्सक्राइब एसे ही कंपूटर को भी टाइम लगता है पर वो फ्र बड़ा डेटा होगा तो नियूरल नेटवर्क बहुत अच्छी एक्पूरेसी देता है वह पेटन को समझता है वहां वह भी कॉफिसेंट सी निकालता है जैसे अपनी यहां निकालते हैं पर वह दूसरी टेक्निक हो जाती है ना उसका लर्णिंग अलग हो तो कम डेटा के लि को बहुत ज्यादा कॉंटिटी में डेटा चाहिए उसको ट्रेनिंग डेटा बहुत चाहिए होता होगा बहुत ट्रेनिंग डेटा चाहिए उसका में रीजन है कि एक्कूरेसी जो है अब काफी अच्छी आन लगी है और इसमें भी हम मॉडल को मॉडिफाई करते हैं आगे कि डेटा के साथ रियाज यूज करेंगे वह और फे पर उसके लिए स्क्रिप्स है तर अफेक्टिफ और कॉन सा है तेखिएगा आपने जो वह डेटा साइस पर डेटा करता है अच्छा कर देटा है तो मसीन लेर्निंग पर जाएंगे ज्यादा बड़ा डेटा है तो फिर नियूरा डेट वर पर जाएंगे अच्छा में भी अब बिग डेटा ही होता है वह नोट रहूं कि हम तो डेल ही रेन वाटर को करते हैं हार उसको करते हैं प्रेसिपिटेशन कितने होते हैं आपके पाद ने आप कंटिनुएस मशीन से लेते होंगे ना अफ्षां नहीं मशीन से तो नहीं लेते हैं इदर डेपार्टमेंट से जो लास्ट इस्टी येर्स से डेटा ले रहे हैं कुछ न कुछ तो मैंने जो मेरे पास 43 येर्स का डेटा था और वह यान मैंने ये नल हाइपॉसेस अल्टरनेड हाइपॉसेस के कैंडल तो ये सारी चीजें लेगाई ही इतने बड़े डेटा पर सर्वा मैंने सारा टाइप किया था हार्ट फार्म में डेटा मुझे डिपार्टमेंट से मिला था के इनकी तो वह कहते हैं ना सिक्यूर्टी इशू होते हैं तो वह सारा मैंने डबल वो स्केन पुरानी टाइपिंग मेशीन का डेटा साथ मेरे पास आया था वह मैंने टाइप किया था एक्जल में तो उसकी बाद से तो मेरी आई साइड पे असर पड़ा है अभी मैं यह सोच रही हूं कि मैं दुबारा हूं उस चैप्टर क नहीं चाहिए तो बच पे हस्ते हैं कि तुम तो पागल हो दीखेंगी मैंने हर तरीके से उसको करने कर देखा है लेकिन फिर फाइनली ऐसे था कि मैंने दो सालों में उसमें तूल था एक या निवी फाइन डीडर करके टूल आता है मैं अच्छा वह किसी भी तरह का डेटा हो चाहिए टाइपिंग करा हुआ हूँ कोई भी डेटा हो उसको convert कर देता वर्ड में या एक्सल में बहुत यूज किया हूं उसको पहले तो मैं मेरे पास एक दो ऐसे प्रोजेक्ट आ गए थे तब मैंने वह टूल पर्चेस किया था क्रेग वर्जन भी मिल जाता उसको मेरे पास जो पहला डेटा था 1963 का डेटा था तो आप 1963 में जाए ना उसकी जो टाइपिंग मेशीन थी और वह जो हाट कॉपी सी मिटा हुआ डेटा पहले तो वह दे नहीं रहे थे फिर उन्होंने उस फॉम में दिया वह कच्रा नहीं होता लेकिन यह है कि वह बंदे में इनर्जी हो तो वह हिम्मद चारी लेता है तो अभी भी अक्सर सर को कुछ चाहिए हो तो सर कहते होते हैं एक्जल स्टीड बेड़ा है